Hello everyone, welcome to Tejas Career Academy. Guys आज है ट्वेंटी एट्थ ऑफ अक्टूबर और आज हम देखेंगे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन का। सबसे पहले हम देखेंगे क्वेश्चंस क्या रखा गया है। तो गाइस पहला क्वेश्चन है आपका राज्य के राज्योत्सव की अगर हम बात करें, ध्यान से देखिएगा, राज्य के स्थापना दिवस पर आदिवासी नृत्य के लिए ध्यान रखेंगे आप, राज्य के स्थापना दिवस that is first नवंबर से हमारा राज्योत्सव स्टार्ट हो रहा है। तो इस राज्योत्सव के लिए आदिवासी नृत्य महोत्सव में आदिवासी नृत्य के लिए कितने थीम रखे गए हैं, तो ध्यान रखिएगा कितने थीम रखे गए हैं, तो आपके टोटल दो थीम रखे गए हैं। पहला एक फसल कटाई के समय में आदिवासी नृत्य और दूसरा आदिवासी परंपराओं के ऊपर। ध्यान रखिएगा आदिवासी परंपराओं के ऊपर, आदिवासी परंपराओं के ऊपर ये दो टाइप के थीम रखे गए हैं आदिवासी नृत्य के लिए। आदिवासी नृत्य के लिए ये दो टाइप के थीम रखे गए हैं राज्योत्सव में, जिसको आदिवासी नृत्य महोत्सव में परफॉर्म किया जाएगा। क्लियर रहेगा। हमारा राज्योत्सव कब से स्टार्ट हो रहा है? फर्स्ट नवंबर से। कहाँ होगा? Science college, science college ground Raipur में। ध्यान रखेंगे आप, साइंस कॉलेज ग्राउंड रायपुर में। ओके, चलिए, तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या बन जाएगा? Option A is correct. आगे बढ़े दूसरे क्वेश्चन पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राज्य के किस स्थान पर राज्य स्तरीय, ध्यान से देखेंगे आप, राज्य स्तरीय पशु चिकित्सा में अत्याधुनिक ट्रेनिंग हॉल, पशु चिकित्सा में अत्याधुनिक ट्रेनिंग हॉल का निर्माण किया गया। It means कि यहाँ पे जो हमारा वेटनरी साइंस की तरफ काम करता है, वेटनरी साइंस जो हमारा पशु चिकित्सा के क्षेत्र में कार्य करता है, तो वेटनरी साइंस के लिए आप याद रखेंगे कि राज्य के रायपुर में, याद रखिएगा नया रायपुर में एक अत्याधुनिक ट्रेनिंग हॉल का निर्माण कराया जा रहा है, जिसमें जितने भी वेटनरी साइंस या वेटनरी डॉक्टर्स होंगे हमारे, उन सभी को ट्रेंड किया जाएगा नई नई टेक्नोलॉजी आधारित, ठीक है, न्यू न्यू टेक्नोलॉजी बेस्ड किस तरीके से पशु की चिकित्सा में उपयोग हो रही है या किन किन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, इन सारी चीज़ों के लिए एक प्रशिक्षण देने के लिए केंद्र स्थापित किया गया है। और ये अत्याधुनिक मतलब हाई टेक्नोलॉजी बेस्ड यहाँ पर एक ट्रेनिंग हॉल का निर्माण किया जा रहा है। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर आपका बन जाएगा बी। आगे बढ़े दूसरे क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है आपका, राज्योत्सव में इस वर्ष मुख्य अतिथि के रूप में किस मुख्य अतिथि के रूप में समापन समारोह में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री को आमंत्रित किया गया है? ध्यान रखिएगा, राज्योत्सव में इस वर्ष मुख्य अतिथि के रूप में समापन समारोह में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री को आयोज आमंत्रित किया गया है? तो ध्यान रखेंगे आप, झारखंड राज्य के, झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री, झारखंड के former chief minister Shibu Soren को, याद रखिएगा शिबू सोरेन को, शिबू सोरेन को इस वर्ष समापन समारोह में, समापन समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में बुलाया गया है, आमंत्रित किया गया है। तो कहाँ के हैं ये? ये हमारे झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हैं शिबू सोरेन। अभी फिलहाल झारखंड के मुख्यमंत्री उन्हीं के बेटे, यानी उनके जो बेटे हैं हेमंत सोरेन, एट प्रेजेंट झारखंड के चीफ मिनिस्टर हैं। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बन जाएगा आपका सी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन है, मध्य भारत की सबसे बड़ी स्मार्ट मीटर जांच लैब, मध्य भारत की सबसे बड़ी स्मार्ट मीटर जांच लैब राज्य के किस शहर में स्थापित की जाएगी? मध्य भारत का पूछा है, that is the central India का, सेंट्रल इंडिया का लार्जेस्ट, ध्यान रखेंगे आप, सेंट्रल इंडिया का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा स्मार्ट मीटर जांच लैब के लिए एक लेबोरेटरी स्थापित किया जा रहा है। और रायपुर के, ध्यान रखेंगे, रायपुर के नवा रायपुर में, रायपुर के नवा रायपुर में, नवा रायपुर में इसकी स्थापना की जा रही है। याद रहेगा, राज्य के, राज्य के राजधानी क्षेत्र नवा रायपुर में आपका स्मार्ट मीटर टेस्टिंग लैब की स्थापना की जा रही है। तो करेक्ट ऑप्शन यहां बन जाएगा आपका डी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है आपका, हाल ही में राज्य में किस जैविक धान की पैदावार सर्वाधिक हुई है? आप सभी को पता होगा कि एक नवंबर से, एक नवंबर से समर्थन मूल्य पे, एमएसपी पे, देखिए ध्यान रखेंगे आप, एमएसपी पे बासठ दिनों तक लगातार, बासठ लगातार दिनों तक की अगर हम बात करें, बासठ दिनों तक लगातार धान खरीदी का लक्ष्य रखा गया है। राज्योत्सव के दिन से शुरू होगा। और अगर हम बात करें तो 110 लाख मीट्रिक टन, 110 लाख मीट्रिक टन धान खरीदी का लक्ष्य रखा गया है। और इसी में, इस धान खरीदी में सर्वाधिक पैदावार में इंदिरा एरोबिक वन, ध्यान रखेंगे आप, धान की, धान की जैविक खेती में अगर हम बात करें, जैविक धान में इंदिरा एरोबिक वन सर्वाधिक उत्पादन दिया है। इंदिरा एरोबिक वन की अगर हम बात करें तो यह फसल 120 दिनों में तैयार हो जाती है, कंप्लीटली पक करके 120 दिनों में तैयार हो जाती है और इसमें ज्यादा खर्च भी नहीं आता। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा आपका ए, इंदिरा एरोबिक वन की सर्वाधिक पैदावार हुई है इस साल राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साउथ एशियन गेम्स के तहत under 15 girls football, under 15 girls football match की रेफरीशिप राज्य की किस महिला फुटबॉलर को दिया गया है? यानी कि बांग्लादेश में आयोजित होने वाले South Asian, South Asian under 15 football girls football match के लिए छत्तीसगढ़ की, छत्तीसगढ़ की महिला फुटबॉलर को रेफरीशिप दिया गया है। और ये महिला फुटबॉलर हैं आकांक्षा सोनी। ध्यान रखिएगा, आकांक्षा सोनी को साउथ एशियन गेम्स के बांग्लादेश में होने वाले, आयोजित होने वाले इस आयोजित होने वाले इस मैच का, इस मैच का रेफरीशिप प्रोवाइड किया गया है। तो करेक्ट ऑप्शन बनेगा बी। कहां की रहने वाली है? ये छत्तीसगढ़ की रहने वाली है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा प्रकाशित ऑनलाइन धोखाधड़ी को समझाने के लिए पुस्तक को क्या नाम दिया गया? हाल ही में, हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक पुस्तक पब्लिश किया है, एक बुक पब्लिश किया है, जिसमें ऑनलाइन धोखाधड़ी से कैसे बचना है, क्या-क्या प्रिवेंटिव, प्रिवेंटिव मेजर्स आपको यूज करना है, क्या मानदंड निर्धारित किए गए हैं, इन सभी को लेकर के एक कॉमिक्स के फॉर्म में हास्य पुस्तक हास्य पुस्तक प्रकाशित किया गया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, और इस पुस्तक का नाम दिया गया है राजू और चालीस चोर। ध्यान रखेंगे, इस पुस्तक का नाम दिया गया है राजू और चालीस चोर, ठीक है। ध्यान रखिएगा, साइबर क्राइम से जुड़े अगर हम बात करें तो जितना भी ऑनलाइन Banking ट्रांजैक्शन से रिलेटेड धोखाधड़ी होती है, लाइक ओटीपी पूछना, एटीएम का पासवर्ड पूछना, कॉल करके आपको लोन देने का प्रलोभन देना, इन सारी चीजों से जुड़े एक हास्य पुस्तक जिसका नाम है राजू और चालीस चोर, इसका प्रकाशन रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा किया गया है। तो यहाँ करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा आपका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीपावली के अवसर पर राज्य के किस जिले के जनजातियों द्वारा सोहराय त्योहार मनाया जाता है? दीपावली के अवसर पर राज्य के किस जिले के आदिवासियों के द्वारा, तो ध्यान रखिएगा जशपुर जिले में, जशपुर जिले के आदिवासी जो हैं, जशपुर जिले के जो आदिवासी हैं, जहां पे सरहुल भी मनाया जाता है, ध्यान रखिएगा सरहुल भी मनाया जाता है, और दिवाली के अगले दिन से सोहराय, सोहराय त्योहार मनाया जाता है जो पांच दिनों तक चलता है। ध्यान रखेंगे आप, सोहराय त्योहार जो फाइव डेज तक सेलिब्रेट किया जाता है, और ये जनजातियां सर जशपुर में, सरगुजा संभाग के जशपुर क्षेत्र में पाई जाती हैं। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपका बन जाएगा डी, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए क्वेश्चन है, विश्व के किस देश के संसद में महिला सांसदों की संख्या पुरुष सांसदों, ध्यान रखेंगे पुरुष सांसदों से अधिक हो गई है। गाइस मैं पहले बता दूं कि विश्व का ये पहला ऐसा, विश्व का पहला एक ऐसा राष्ट्र है जिसने महिलाओं को मतदान करने का अधिकार सर्वप्रथम दिया था। अठारह सौ तिरानवे, अठारह सौ तिरानवे से इसने महिलाओं को मतदान करने का अधिकार दिया, और इसी देश में महिला सांसदों की संख्या, महिला सांसदों की संख्या अभी ज्यादा हो गई है। विश्व में एकमात्र ऐसा देश है जहां पे मतदान करने की बात करें, महिलाओं को मतदान का अधिकार सर्वप्रथम दिया गया, और इसके अलावा एट प्रेजेंट इस देश में महिला सांसदों की संख्या पुरुष सांसदों से ज्यादा हो गई है, और वो देश है न्यूजीलैंड। ध्यान रखेंगे आप, न्यूजीलैंड करेक्ट ऑप्शन बनेगा आपका ए। न्यूजीलैंड जो है यहाँ पे महिला सांसदों की संख्या अधिक हो गई है, तो ध्यान रखेंगे टोटल महिला सांसद जो है वो 60 हो गए हैं एट प्रेजेंट, और 59 हो गए हैं मेल। ध्यान रखेंगे फीमेल एमपी की अगर हम बात करें तो 60 एंड मेल एमपी की बात करें अगर हम तो ये हो गए हैं आपके 59। यहाँ पे महिलाओं का वर्चस्व ज्यादा है, चाहे आप सीनेट्स के लिए बात करें या फिर other committees, parliamentary standing committees की बात करें, मैक्सिमम पोस्ट पर यहाँ की जो महिलाएं हैं, महिला सांसद हैं, उनको नियुक्त किया जा चुका है। क्लियर रहेगा? क्लियर रहेगा तो करेक्ट ऑप्शन बनता है आपका ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के कितने समुद्री बीचों को ब्लू बीच की सूची में शामिल किया गया है? ध्यान रखिएगा, हाल ही में, हाल ही में विश्व विरासत स्थल में अगर हम देखें वर्ल्ड हेरिटेज साइट में, तो वर्ल्ड हेरिटेज साइट में अपने इंडिया के डिफरेंट डिफरेंट 39, 42, 42 आपके साइट्स हैं जो हमारे इंडिया के हैं जिनको वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया है। इसके अलावा स्वच्छ बीचों में अगर हम बात करें, नीट एंड क्लीन बीच में, समुद्री बीच की अगर हम बात करें तो समुद्री बीचों के लिस्ट में भारत के कुल 12, ध्यान रखेंगे भारत के कुल 12 और रिसेंटली 2, ध्यान रखिएगा रिसेंटली हाल ही में 2 और इस प्रकार से कुल अगर बात करें तो बारह और रिसेंट की बात करें तो दो समुद्री बीचों को शामिल किया गया है। तो यहाँ पे बात कर रहा है आपका कि समुद्री बीचों को ब्लू बीचों में अगर हम बात करें तो ओवरऑल कुल लिखा रहेगा, अब बारह लेकर के चलेंगे। लेकिन अगर हाल ही में बोला तो हाल ही क्या अगर मतलब हो जाता है, रिसेंटली की बात की जा रही है, ये क्वेश्चन जो है रिसेंटली के लिए पूछा गया है और ये क्वेश्चन में आपका आंसर होगा बी, दो। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन यहां पर बन जाएगा आपका बी। इसको करेक्ट कर लेंगे कि हाल ही में भारत के कितने समुद्री बीचों को ब्लू बीचों की सूची में शामिल किया गया है, तो ये हो जाएगा आपका दो और कुल अगर हम बात करें तो बारह। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, पूर्व क्रिकेटर युवराज सिंह को टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए किस टीम का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? पूर्व क्रिकेटर युवराज सिंह को टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए किस टीम का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो ध्यान रखेंगे, हाल ही में नेत्रहीन टी ट्वेंटी, नेत्रहीन, नेत्रहीन T twenty world cup, world cup के लिए जिसका आयोजन भारत में किया जाएगा, भारत में किया जाएगा और इसमें सात देशों की टीम शामिल होगी। ध्यान रखिएगा, सात देशों की टीम जो है शामिल होगी इस पूरे वर्ल्ड कप में। ठीक है, इस वर्ल्ड कप में सात देशों की टीम भाग लेगी और इसमें नेत्रहीन लोगों के लिए नेत्रहीन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है युवराज सिंह का। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा सी। आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, भारत अपने क्षेत्रीय उपग्रह नेविगेशन प्रणाली नाविक, ध्यान से देखिएगा, क्षेत्रीय उपग्रह नेविगेशन प्रणाली नाविक के विस्तार के लिए कितने उपग्रहों को प्रक्षेपित किए करेगा, कितने नए उपग्रहों को प्रक्षेपित करेगा? ध्यान रखेंगे, कितने नए उपग्रहों को प्रक्षेपित करेगा। क्वेश्चन है यहाँ पर, कितने नए उपग्रहों को प्रक्षेपित करेगा। तो ध्यान रखिएगा, नाविक जो है स्टैंड करता है एन ए वी आई के, नाविक। नाविक जो है यह आपका क्षेत्रीय उपग्रह, उपग्रह नेविगेशन प्रणाली के लिए अगर हम बात करें तो इसमें इसरो के द्वारा, इसरो के द्वारा पांच नए उपग्रहों को लॉन्च किया जाएगा जो कि हमारे नेविगेशन सिस्टम को स्ट्रांग बनाएंगे। ठीक है, पंद्रह सौ किलोमीटर तक के रेंज का अगर हम बात करते हैं, पंद्रह सौ किलोमीटर तक के रेंज को ये हमारे नेविगेशन प्रोवाइड करेंगे, नेविगेट करेंगे हमारे जितने भी यहाँ पे उपग्रह हैं उन सभी को, सैटेलाइट्स को नेविगेट करेंगे। इसके लिए नए पांच, याद रखिएगा आप, पांच नए उपग्रहों को प्रक्षेपित किया जाएगा। क्लियर है, तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा डी। ठीक है, आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है रोजगार और सामाजिक सरोकार में, ध्यान से देखेंगे, रोजगार और सामाजिक सरोकार में देश के किस संस्थान को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है, किस संस्थान को, दैट इज द इंस्टीट्यूशन और प्लेस। यहां पे पूछा जा रहा है कि रोजगार, एम्प्लॉयमेंट और सोसाइटल वर्किंग में अगर हम बात करें, सोशल कंसर्न के बारे में बात करें तो किस संस्थान को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है। तो ध्यान रखिएगा आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी बॉम्बे और इसके साथ साथ आईआईटी दिल्ली, ध्यान रखिएगा आईआईटी दिल्ली को भी, दोनों संस्थान को एक साथ रोजगार और सामाजिक सरोकार में, सामाजिक सरोकार में प्रथम स्थान दिया गया है, शीर्ष स्थान दिया गया है, जहां पे एम्प्लॉयमेंट के साथ साथ सोशल कंसर्न्स में भी बेस्ट वर्किंग के लिए ये अवार्ड प्रोवाइड किया गया है। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए बन जाएगा। लेकिन जब कंबाइंड फॉर्म में दे तो कंबाइंड फॉर्म में आप दिल्ली को भी लेके चलेंगे, आईआईटी दिल्ली और आईआईटी बॉम्बे, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन बनेगा ए। ये था आज का सेशन। अब बारी आपके स्टूडेंट धर्मा की। क्वेश्चन है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ठीक है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सीआईसी, सीआईसी ध्यान रखिएगा, कमीशन फॉर इंडियन कंपटीशन, ध्यान रखिएगा इंडियन कंपटीशन के कमीशन के लिए अगर हम बात करें, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के कार्यवाहक चेयरमैन के रूप में यानी एक्टिंग चेयरपर्सन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके इसका आंसर आप बताएंगे। ओके, तो चलिए मिलते हैं हम लोग बहुत ही जल्द नेक्स्ट और नए सेशन में। बने रहिए Tejas Career Academy के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thank you so much.